असलाम वालेकुम दोस्तों कैसे आप लोग उमिद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और काफी जने परेशान होंगे कि हमारा रिजल्ट कब आता है टॉस का तो अभी कोई भी अपडेट नहीं आई है जैसे ही टॉस की अपडेट आज़ती है तो हम आपको बता प्राक्टिकल एक्जाम्स आपके रंडिंग है तो यह बात याद रखना चाहिए कि जब तक प्राक्टिकल एक्जाम्स कप्लिट नहीं होंगे आप लोग का कोई भी करेक्शन अभी तक जो है स्टार्ट नहीं होगा तो यह बात याद रख लिजे तो अभी आप लोगों का कोई भी correction जो है start नहीं हुआ है अभी सिर्फ regular intermediate वालों का correction स्टार्ट कर दिये है complete हो गया है और one week के अंदर इंशाला intermediate regular वालों का result आ जाएगा अभी 10th class का भी result नहीं आया है तो ये बात याद रख लिजिए आप toss के लिए काफी time होता है जुलाई की last week में result आने के चांसे से या नहीं तो August में आने के चांसे से result के जैसे ही कोई update आती है हम ज़रूर बताते है नेक्स वीडियो में आपको toss के बाद जैसा आप toss में open intermediate करे है open sse करे है वैसे ही आप graduation में क्या कर सकते है toss open distance education उसके बारे में पुरी details बताऊंगा वो video बना दिया हूँ अभी इसके बाद मैं उसके बारे में पुरी details upload कर दूँगा वो video को ज़रूर देखिए आज की इस video में इतना ही कामरान को इजाज़त दीजिए next video में मिलता हो तब तक अपना बेहत ख्याल रखिए चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए एजुकेशन की नोटिफिकेशन हम यहाँ पर आपको हमेशा देते रहते हैं कोई भी अगर दॉट है अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करें आज की इस वीडियो में इतना ही अपना बेहत खयाल रखिए वीडियो को शेर जरूर करें चैनल पर पहली बार विजिट के तो सब्सक्राइब जरूर करें एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो हम हमारे चैनल पर जरूर अपलोड करते रहते हैं आज की इस वीडियो में इतना ही जो नेक्स वीडियो में आने वाली है उसको जरूर देखिए उसमें मैं पुरा टॉस के बारे में समझाया हूँ कि आप ग्रेजुएशन में और पीजी में कैसा ओपन डिस्टेंस से कर सकते कहां से कर सकते तो आज की इस वीडियो में इतना ही अलाफिस